हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम एक कस्टम ड्रॉप डाउन बनाएंगे केवल सीएसएस का यूज़ करके। आपने ऑलरेडी यूज़ किया होगा Dropdown Menu. किसी भी वेबसाइट पर जब जाते हैं और ऐसे क्लिक करते हैं, मान लो एक मेन्यू होता है उस पर क्लिक करते हैं तो उसके अंदर और भी कई सारे मेन्यूज़ खुलते हैं। उसका Figma डिज़ाइन मेरे पास है। यहाँ पे अगर मैं स्क्रीन पे आ जाऊँ तो ये है एक मेन्यू। आपने इस तरह का मेन्यू ज़रूर देखा होगा कि हम जब किसी मेन्यू पे क्लिक करते हैं तो वो रोटेट होता है एक तो, और उसके अंदर कुछ मेन्यूज़ खुल के आते हैं। तो यही चीज़ हम इस वीडियो में डिज़ाइन करेंगे। और चलो, मैंने यहाँ पे एक HTML file create कर लिया और उससे CSS file link कर दिया है। अब इसको हम कैसे बनाएंगे, तो ये हमारा पूरा का पूरा मान लो साइड से मेन्यू खुल के आता है वो है, और फिर उसके अंदर ये चीज़ रहेगा। तो हम केवल पहले तो एक बनाएंगे, फिर उसको डुप्लीकेट करके मल्टीपल कर देंगे। तो चलो पहले एक का डिज़ाइन बनाते हैं और देखते हैं कैसे बनेगा। तो ठीक है, चलो यहाँ पे एक मैं डिव ले लेता हूँ और उसकी आईडी दे देता हूँ drop down. Drop down ID हो गई। अब इसके अंदर हमारे पास एक तो ये चीज़ है और दूसरा ये है, इसके अंदर पूरा मेन्यू है। तो ड्रॉप डाउन के अंदर मैं अगर आ, कुछ रखूँ, देखते हैं क्या रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक डिव रखता हूँ और उसकी क्लास दे देता हूँ Dropdown Menu, ये दे दिया। और इसका जो है इसका ड्रॉप डाउन कंटेनर दे देते हैं, ड्रॉप डाउन कंटेनर, इसका Dropdown Menu. और फिर इसके अंदर हम लिख देंगे, इसके अंदर हम आ, क्या लिखेंगे, एक तो ये डॉग्स लिखा है ये लिख देंगे, और डॉग का आइकन लगाना है तो आइकन मैं एक्सपोर्ट कर लेता हूँ यहाँ से। एक सेकेंड, मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। और यहाँ पे एक्सपोर्ट का आइकन है, इसको मैं क्लिक करके एक्सपोर्ट कर लेता हूँ। ये मतलब डाउनलोड का आइकन है, इस पर क्लिक कर दूंगा तो ऑटोमेटिक डाउनलोड हो जाएगा। इस पर मैं क्लिक करके एक्सपोर्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे एक्सट्रैक्ट ऑल ये कर लेते हैं। और ये पूरा एक फोल्डर में पता नहीं क्यों देता है। यहाँ पे ये चेक एसवीजी नहीं, ये है डॉग का एसवीजी, डॉग आइकन। ये इसको मैं अपने यहाँ पे रख देता हूँ अपने फाइल में। और यहाँ पे मैं एक इमेज लगाता हूँ, उसका नाम दे दूँगा डॉग आइकन, और फिर यहाँ पे भी डॉग, बस इतना लिख देते हैं। और अपने स्क्रीन स्क्रीन पे आके देखेंगे तो कुछ ऐसा दिख रहा है जो कि एकदम से वाइट है, क्योंकि हमारा आइकन जो लगाया हमने वो भी वाइट है और सब कुछ वाइट है। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये हमारा डॉग का आइकन, और मैंने काफ़ी जूम कर रखा है। मैं इसको जूम करके हंड्रेड परसेंट अगर कर दूँ तो ये छोटा सा आ गया आइकन। और Dropdown Menu जो है उसका बैकग्राउंड कलर ब्लू कर देते हैं अभी के लिए। चलो मैं यहाँ पे आके Dropdown Menu सेलेक्ट कर लेता हूँ। पहले तो मैं बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स कर देता हूँ यहाँ पे, बॉर्डर बॉक्स, और Dropdown Menu का बैकग्राउंड कलर यहाँ पे जो था वो कॉपी कर लेते हैं। ये कौन सा कलर है, ये कलर है, इसको यहाँ पे अगर क्लिक करेंगे तो कॉपी हो जाएगा ऑटोमेटिकली। ये मैंने यहाँ पे रख दिया और ये कुछ आ गया। और ये तो चेक का आइकन है, मैंने डाउनलोड किया था डॉग का आइकन। एक बार मैं फिर से सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से मैं एक्सपोर्ट कर लेता हूँ एसवीजी, और फिर से मुझे एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा, या तो मैंने गलत वाला एक्सट्रैक्ट कर दिया होगा, कोई दूसरा एक्सट्रैक्ट कर दिया होगा, है ना। ये लास्ट वाला जो डाउनलोड हुआ है इसको एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, एक्सट्रैक्ट ऑल, एक्सट्रैक्ट, हाँ ये है डॉग डॉट एस वी जी, इसको मैं इधर डाल देता हूँ और इसको मैं इसका नाम कॉपी करके इसको मैं डिलीट करके इसका नाम डाल देता हूँ। तो अभी अगर हम देखेंगे तो ये डॉग का आइकन आ गया है यहाँ पे छोटा सा। अब हमें कुछ ऐसा बनाना है, तो जो हमारा ड्रॉप डाउन है, ये ड्रॉप डाउन कंटेनर, उसके अंदर हमने एक Dropdown Menu रखा है और एक यहाँ पे डाउन एरो भी हमें लगेगी। यहाँ पे ये जो एरो है अप डाउन एरो, ये हम ये वाली एरो एक्सपोर्ट कर लेते हैं। ये एरो भी एक बार रख देते हैं यहाँ पे, ये एरो को हम ऐसे एसवीजी में एक्सपोर्ट कर लेते हैं और यहाँ पे ये जिप में पता नहीं क्यों एक्सपोर्ट कर रहा है। एक्सट्रैक्ट कैरेट डाउन, ठीक है, कैरेट डाउन या डाउन एरो ऐसा कुछ कर सकते हैं, डाउन एरो। ये तो Dropdown Menu के अंदर एक तो ये हो गया और दूसरा हो जाएगा डाउन एरो, डाउन एरो यहाँ पे डाल दिया।
ठीक है, अभी ये दोनों चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं, लेकिन इसका कलर तो वाइट हो, होगा यहाँ पे, है ना। जो यह है यहाँ पे वाइट होगा, यहाँ पे ब्लैक है। और हमने जो लिया है वो ये वाला है, मतलब वो वाइट वाला है, ये ब्लैक वाला है। हमें वाइट वाला चाहिए तो हम एक काम करते हैं, डाउन एरो का जो एस वी जी कोड है वही कॉपी पेस्ट कर लेते हैं ताकि हमें कलर कंट्रोल करने में आसानी हो। और एक बार मैं इसको फॉर्मेट कर देता हूँ, तो पूरा का पूरा एस वी जी हमने कॉपी कर लिया। और यहाँ पे जो फिल है इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। कैसे? सी एस एस से कंट्रोल कर सकते हैं। अगर मैं एस वी जी पे कोई क्लास दे दूँ, यहाँ पे मैं कोई क्लास दे सकता हूँ, क्लास डाउन एरो, ये हो गया। और इसको मैं फिल करके मैं अगर रेड कर दूं, फिल या स्ट्रोक कलर ऐसा होता है कुछ, देखता हूँ, स्ट्रोक कलर, स्टॉप कलर नहीं, स्ट्रोक, स्ट्रोक विड्थ, स्ट्रोक ये है, स्ट्रोक Opacity, स्ट्रोक रेड, देखते हैं। ये देखो, ये हो गया, कलर हमने चेंज कर लिया। तो इसको हम वाइट कर देते हैं यहाँ से। और फिर यहाँ पे जो आ, इसके एस वी जी के अंदर फिल था इसको भी हम हटा सकते हैं। अब यहाँ पे, यहाँ से भी फिल हटा सकते हैं। हम सी एस एस से कंट्रोल कर लेंगे इसका फिल। तो ये स्ट्रोक हमने दे दिया और ये चल रहा है मस्त, इसका आ, सही है। तो अब ये कुछ ऐसा बन गया, लेकिन हमारा तो एकदम अलग है। और इसकी हाइट 16 नहीं है, एक्चुअल में हाइट नहीं है, ये गैप है, यहाँ पे पैडिंग 16 है। तो चलो हम पैडिंग यहाँ पे देते हैं कुछ अपने इस पे Dropdown Menu पे padding top and bottom 8 pixel, left and right 16 pixel, ये है। तो इतना दे दिया। अब कुछ कुछ शेप आने लगा है इसका। अभी बॉर्डर रेडियस थोड़ा सा दे देते हैं, बॉर्डर रेडियस 4 पिक्सल। तो ये हो गया ऐसा कुछ। अभी इस चीज़ को हमें दूर दूर लेके जाना है, ये इधर आ जाए एकदम दूर दूर। तो यहाँ पे हम लगा देंगे डिस्प्ले फ्लेक्स और जस्टिफाई कंटेंट स्पेस बिटवीन।
तो ये आइकन इधर आ गया। अब थोड़ा थोड़ा शेप आने लगा है इसका, है ना। मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, ऐसा 150% जूम कर लिया मैंने, और ये देखो सही है। अभी ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो जा रहा है, जो कि हमें नहीं चाहिए। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं ड्रॉप डाउन कंटेनर को एक उसमें रख देता हूँ, एक डिव में, जिसको आईडी दे देते हैं कि साइड मेन्यू, या ठीक है साइड मेन्यू। जैसे मान लो साइड से मेन्यू खुल के आ रहा है, वो मैंने आ, वो, मतलब वो मैंने ले लिया है साइड मेन्यू। और इसकी मैं मैक्स विड्थ सेट कर देता हूँ साइड मेन्यू की, मैक्स विड्थ 400 पिक्सल, तो यहीं तक ये रहेगा। अब सही है यहाँ पे, ठीक है। और इस पे मैं कर्सर पॉइंटर कर देता हूँ ताकि हमें लगे कि इस पर हम क्लिक कर सकते हैं। अब हम इस पर जब क्लिक करें तो यहाँ पे नीचे से कुछ खुल के आना चाहिए और ये रोटेट होना चाहिए। तो पहले तो चलो रोटेट करवाते हैं। अब ये क्लिक हो रहा है ये हमें कैसे पता चलेगा, है ना। तो ये हमें पता ही नहीं चल सकता अगर ये कैसे मतलब क्लिक हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, एक चेक बॉक्स यहाँ पे डाल सकते हैं। हालांकि जब हम असलियत में बनाते हैं तो हम चेक बॉक्स नहीं यूज़ करते हैं, हम javascript का यूज़ करते हैं और इस पर ऐड इवेंट लिसनर लगा के एक क्लास ऐड कर देते हैं एक्स्ट्रा। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये ड्रॉप डाउन कंटेनर है, या ड्रॉप डाउन ड्रॉप डाउन ही ज़्यादा सही रहेगा शायद। यहाँ पे मैं इसको ड्रॉप डाउन ही कर देता हूँ और इधर कहीं ड्रॉप डाउन कंटेनर मैंने यूज़ भी नहीं किया है, ठीक है। तो ड्रॉप डाउन में मैं ओपन क्लास लगा दूंगा। कैसे, यहाँ पे ऐसे हम लिखेंगे ड्रॉप डाउन एक क्लास है, ड्रॉप ड्रॉप डाउन पे जब ओपन क्लास लगी हो तब हमें क्या करना है, Dropdown Menu का आ, ये जो डाउन एरो है, डाउन एरो को Transform रोटेट 180 डिग्री ये कर देंगे, ऐसा कुछ। तो उससे क्या होगा, हम इस क्लास को ऐड एंड रिमूव करेंगे। यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे हम जैसे इस क्लास को ओपन क्लास को ऐड करेंगे ये रोटेट हो जाएगा। अब हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं अपने हाथ से, इस चीज़ को हम javascript से करवा सकते हैं। लेकिन अभी हम देखो ये javascript से हमने मतलब हम अपने हाथ से ऐड कर रहे हैं मैनुअली, लेकिन हम javascript से भी करवा सकते हैं। लेकिन हम इस वीडियो में केवल CSS Only project बना रहे हैं तो हम ये ये चीज़ नहीं करेंगे। लेकिन ये ज़्यादा सही तरीका है जो javascript से करके करते हैं। तो कोई बात नहीं, इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ, या ठीक है कमेंट में पड़ा रहने देते हैं, और हम चेक बॉक्स का यूज़ करेंगे। यहाँ पे इस ड्रॉप डाउन के अंदर एक इनपुट ले लेंगे, उसका टाइप हो जाएगा चेक बॉक्स। तो ये चेक बॉक्स यहाँ पे आ गया है, और इस पे मैं एक आईडी दे देता हूँ, आईडी इज इक्वल टू मान लो मैं चेक बॉक्स ही दे देता हूँ। और इस चेक बॉक्स को आ, ये जो हमारा इनपुट वाला चेक बॉक्स है, इसको मैं चाहता हूँ कि ये चेक हो जाए जब मैं इस पर क्लिक करूँ, और फिर उसके बेसिस पे मैं स्टाइल कर दूंगा इसको। लेकिन मैं अगर इसको क्लिक कर रहा हूँ तो ये चेक नहीं हो रहा है, इसके लिए हमें इस इन दोनों को कनेक्ट करना पड़ेगा। अब उसके लिए हम देते हैं फॉर एट्रीब्यूट। अब फॉर एट्रीब्यूट अगर मैं चेक बॉक्स यहाँ पे डिव के ऊपर दे देता हूँ तो ये डिव नहीं कनेक्ट होता है एक इनपुट से। एक इनपुट से कौन सा चीज़ कनेक्ट होता है, वो होता है लेबल। तो मैं इसको अगर लेबल कर देता हूँ और इस पर क्लिक करता हूँ तो हमारा चेक बॉक्स चेक और अनचेक हो रहा है। अब यहाँ पे दिक्कत यह है कि अगर मैं दो दो ड्रॉप डाउन बना लेता हूँ, यहाँ पे एक और ड्रॉप डाउन बना लेता हूँ, तो ये आ गया। अभी मैं इसको क्लिक कर रहा हूँ तो वो चेक हो रहा है, और इसको क्लिक कर रहा हूँ तो भी वो चेक हो रहा है, जबकि इस केस में ये होना चाहिए क्योंकि आईडी दोनों की सेम है। यहाँ पे आईडी सेम है तो ये जो लेबल है ये लेबल इसी को ले ले रहा है, इसी को ये पहला मिल जा रहा है और इसी को चेक कर दे रहा है। तो ये बहुत सही तरीका नहीं है। इसके अगर हम इस तरह से करेंगे तो हमें बहुत सारे वो करने पड़ेंगे, अलग अलग आईडीज़ देनी पड़ेंगी हर एक की। अगर आप चाहें तो दे सकते हैं, लेकिन ये उतना प्रैक्टिकल नहीं है हर एक एलिमेंट की आईडी देना। तो हम इस आईडी को हटा देते हैं और फिर हम फॉर एट्रीब्यूट को भी हटा देंगे, और इस लेबल के अंदर हम इस इनपुट को डाल देते हैं। लेबल के अंदर हमने इनपुट को डाल दिया। अब अगर हम क्लिक करेंगे कहीं भी लेबल पे तो हमारा इनपुट ये जो है ये चेक हो रहा है। अब ये सही चीज़ है, काफ़ी सही है और चल भी रहा है। अब हम यहाँ पे ये नहीं चाहते हैं कि ये इधर आए और दिखे, तो हम इनपुट को हम आ, ये सेलेक्ट करके इस तरह से Dropdown Menu के अंदर जो भी इनपुट फील्ड है उसको सेलेक्ट करेंगे, Dropdown Menu के अंदर वाली इनपुट फील्ड, और उसको हम कर देते हैं पोजीशन एब्सोल्यूट। पोजीशन एब्सोल्यूट कर देंगे तो वो मतलब एक तरह से आ, ऐसा हो जाता है कि वो वहाँ पे नहीं है, वो कर दिया। और हम Opacity ज़ीरो कर देते हैं, Opacity ज़ीरो। तो ये करने से एकदम से गायब हो गया। अब हम यहाँ पे क्लिक करें या कहीं भी क्लिक करें, वो चेक और अनचेक होगा। अब वो चेक और अनचेक हो रहा है, ये Opacity ज़ीरो करने से पहले हम इसको एक बार देखते हैं चेक और अनचेक हो रहा है, और इसके बेसिस पे हम इसको रोटेट करते हैं। अब देखते हैं कैसे रोटेट होगा वो। और इसके बेसिस पे हमें इस इस चीज़ को सेलेक्ट करके और रोटेट करना है। तो अगर मैं यहाँ पे लिखूँ ऐसा कुछ, मैं ये कमेंटेड कोड हटा देता हूँ यहाँ से, और मैं ये करता हूँ कि अगर इनपुट चेक्ड है तो उसके आगे जो एसवीजी है, एसवीजी उसको रोटेट कर दो, Transform रोटेट 180 डिग्री डिग्री ये करना है। तो अभी अगर मैं क्लिक करूँ तो ये काम नहीं करेगा, क्योंकि ये इनपुट जो है उसका जो एडजेसेंट सिबलिंग है उसका एडजेसेंट सिबलिंग ये इमेज है, और हमें चाहिए कि ये इमो जो इनपुट है वो यहाँ पे रहे, जो एसवीजी उसके जस्ट आगे रहेगा, तभी ये चीज़ काम करेगा। तो मैं एक काम करता हूँ, इस इनपुट को यहाँ से रिमूव करके इधर डाल देता हूँ इस एसवीजी के आगे। तो अभी देखना, मैं इसको चेक और अनचेक कर रहा हूँ तो ये चल रहा है मस्त, और ये रोटेट भी हो रहा है, सही है। तो ये सही है, एकदम सही से काम भी कर रहा है और रोटेट कर रहा है। अब हम इसको Opacity को हम ज़ीरो कर सकते हैं, मतलब Opacity एकदम से हटा दिया हमने और हमें एकदम सही ये दिख रहा है। अब इतना बन गया, और ये जो रोटेट कर रहा है बहुत ही झटके से रोटेट कर रहा है, तो हम चाहें तो थोड़ा Transition लगा सकते हैं यहाँ पे। कहाँ गया ये जो एसवीजी है, इसको हम रोटेट कर रहे हैं, तो हम एक काम कर सकते हैं, Dropdown Menu और उसके अंदर जो एसवीजी है उस पर हम Transition लगा देंगे, Transition ऑल कर देते हैं या transform transition transform 0.5 S या 0.25 second, ease in out, ease in out, ये यहाँ पे Transition होना चाहिए, Transition ये चीज़। तो अगर आपको Transition या Transform ये सब कुछ अगर नहीं पता है तो इसको मैंने सी एस एस के प्लेलिस्ट में जो जहाँ पे सी एस एस पढ़ाया है मैंने, वहाँ पे मैंने एकदम अलग से पढ़ाया है इन डेप्थ। उसका लिंक, उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप जाके पढ़ लेना अगर आपको नहीं पता है। अभी के लिए आप बस इतना लिख देना, तो इससे क्या होगा, ये घूमता हुआ दिखेगा। और ये इधर की तरफ घूम रहा है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि दूसरी तरफ से घूम के जाए तो इसको माइनस वन एट्टी डिग्री कर देना है।
तो उस तरफ से घूमेगा। आप जिस तरफ से भी चाहें उस तरफ से घुमा सकते हैं। अब जब भी ये रोटेट हो तो हमें क्या करना है, नीचे कुछ मेन्यूज़ दिखाने हैं। तो मेन्यूज़ कैसे दिखेंगे, कुछ इस तरह से रहेंगे मेन्यूज़, ठीक है। अच्छा हाँ, यहाँ पे डॉग्स भी लिखना था, हमने डॉग्स तो लिखा ही नहीं। ये एक इमेज डाल दी हमने और इमेज के साथ में डॉग्स है यहाँ पे। देखो ये इमेज और डॉग्स इकट्ठा है और ये चीज़ एकदम दूसरे साइड में है। तो हम क्या कर सकते हैं, इन दोनों चीज़ को एक डिव में रख सकते हैं जिससे कि एकदम सही रहेगा। अगर मैं यहाँ पे ऐसे एक स्पैन टैग डाल के यहाँ पे डॉग्स लिख दूँ तो देखना इसका लेआउट ये बीच में आ गया डॉग्स, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को एक डिव में डाल देंगे, बस एक डिव में रखना है और ये दोनों इकट्ठे हो जाएंगे ऑटोमेटिक। और इसका अलाइनमेंट एकदम सही नहीं है क्योंकि जो इमेज होता है वो अलाइन नहीं होता है। यहाँ पे हम अगर वर्टिकल अलाइन मिडल कर दें तो भी नहीं हो रहा है, तो हमें डिस्प्ले फ्लेक्स लगाना पड़ेगा। एक सेकंड में किस पे लगा रहा था, ये इमेज को इमेज पे लगाना है, वर्टिकल अलाइन मिडल। तो ये अलाइनमेंट हो गया, लेकिन मुझे बहुत ही परफेक्ट अलाइनमेंट नहीं लग रहा है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जो डिव है इस पर हम डिस्प्ले फ्लेक्स लगाएंगे। डिस्प्ले फ्लेक्स लगाते ही एकदम सही से अलाइनमेंट हो जाता है। तो ये जो डिव है इस पर हम क्लास दे देते हैं drop down title name, drop down name, जो ड्रॉप डाउन है उसका क्या नेम है वो ले लेंगे और उस पर हम लगा देंगे डिस्प्ले फ्लेक्स। और डिस्प्ले फ्लेक्स करने से ये एकदम सट जाएगा। तो यहाँ पे हम गैप दे देते हैं फोर पिक्सल का। अब सही है, ये और भी ज़्यादा गैप है, शायद एट पिक्सल करके देखते हैं, ये ठीक है। और ये फॉन्ट फैमिली देखते हैं कौन सी फॉन्ट फैमिली है यहाँ पे। फॉन्ट फैमिली मुझे दिख नहीं रही है, जो टेक्स्ट है इसकी फॉन्ट फैमिली डीएम साइंस, पता नहीं कौन सा ये है, एक बार गूगल पे सर्च कर लेते हैं। ये गूगल फॉन्ट्स पे मिल गया हमें, तो इसको हम इंपोर्ट कर लेंगे। इसका हम 400 ले लेते हैं। ये मैं और रोबोटो पहले सेलेक्टेड था उसको मैंने रिमूव कर दिया, और 500, 600, 700, बस इतना लेके हम इसको कॉपी करके अपने HTML में रख देते हैं यहाँ पे। और ये फॉन्ट फैमिली अपने पूरे बॉडी के ऊपर लगा देंगे हम। ये डीएम साइंस बॉडी को सेलेक्ट कर लेते हैं फॉन्ट फैमिली लग गई। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो ठीक है, और हमें इसका कलर सेट करना है, Dropdown Menu का कलर वाइट कर देते हैं, ये वाइट ही है एकदम, ठीक है, ये हो गया सही। अब ये रोटेट कर रहा है लेकिन इसका अलाइनमेंट सही नहीं है, तो हम आ, ये थोड़ा सा ऊपर चला गया है, तो हम अलाइन आइटम सेंटर कर देते हैं। हमने डिस्प्ले फ्लेक्स लगा दिया ना, अलाइन आइटम सेंटर ये कर देंगे। यहाँ पे हमने इस पे लगाया है align item center drop down menu पे, तो ये अलाइन हो गया। अब सही लग रहा है ये। अब हमें क्या करना है, जब भी ये रोटेट हो तो ये ऊपर तो हो रहा है, घूम रहा है, लेकिन रोटेट होने पे हमें एक और चीज़ करना है, वो ये है कि इसके नीचे सारे मेन्यूज़ दिखाने, जितने भी मेन्यूज़ हैं। तो ठीक है, कैसे दिखाएंगे उसके लिए हम यहाँ पे इस लेबल के ऊपर जब क्लिक कर रहे हैं तो नीचे एक डिव रख देते हैं या यूएल रख सकते हैं, यूएल के अंदर एलआई रख सकते हैं और एलआई के अंदर यहाँ पे मेन्यू आइटम ही लिखा है, तो आइटम वन और टू थ्री ऐसे कर देते हैं, थ्री टू और एक फोर, इतने आइटम्स रख देते हैं और इस पर क्लास दे देते हैं हम। क्या क्लास दे दें, मेन्यू आइटम्स। ठीक है, अभी ये जो मेन्यू आइटम्स है ये बाय डिफ़ॉल्ट कुछ ऐसा दिख रहा है और ठीक है, मेन्यू आइटम्स ऐसा दिख रहा है। और तो यहाँ से हम एक काम करते हैं, ये मेन्यू आइटम पे चलो कोई बैकग्राउंड कलर दे के देखते हैं कैसा लग रहा है। यहाँ पे आ जाते हैं, menu items background colour pink, तो कुछ इस तरह से है ये मेन्यू आइटम्स। ठीक है, सही लग रहा है। और ये भी हमारा जो अलाइनमेंट है वो अलाइनमेंट भी मैच कर रहा है यहाँ पे, लेकिन हमें ये डॉट्स नहीं चाहिए, तो हम जो एल है उसका लिस्ट स्टाइल लिस्ट स्टाइल ये वाला करके नन कर सकते हैं। लिस्ट स्टाइल नन अगर कर देंगे तो वो गायब हो जाएगा। और item one, item two, item three ये सब कुछ दिख रहा है, लेकिन हमें यहाँ पे थोड़ा सा पैडिंग चाहिए कि एक तो मैं यहाँ पे हवर कर देता हूँ एक सेकेंड, ये मेन्यू आइटम के अंदर वाली एल I को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ इस तरह से, और इस पर जब हवर करें तो मतलब कर्सर पॉइंटर पहले तो कर देते हैं, कर्सर पॉइंटर ये हो गया, तानी एक एक तानी ये, ताकि अगर हमारा कर्सर जाए तो ये आ, मतलब लगे कि कर्सर पॉइंटर है ऐसा कुछ। और हम क्या करेंगे, इस पे जब हवर किया जाए तो बैकग्राउंड कलर कुछ चेंज कर देते हैं, पिंक कर देते हैं, और यहाँ से ये कलर मैं रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पे मैं हवर कर दूँगा ऐसा। तो अभी जैसे से हम हवर करेंगे इसका कलर ऐसे चेंज होगा। ठीक है, ये सही है, लेकिन इसमें गैप नहीं है तो हम पैडिंग दे देते हैं, पैडिंग और top and bottom 8 pixel, left and right 0 कर देते हैं। तो कुछ इस तरह से ये पैडिंग हो गई। अब जो यूएल था उस पर बाय डिफ़ॉल्ट पैडिंग कितनी होती है, 40 पिक्सल बाय डिफ़ॉल्ट पैडिंग होती है, जिसके कारण ये यहाँ पे एकदम से सही नहीं लग रहा है, ये यहाँ तक जाना चाहिए जब हम हवर कर रहे हैं। तो यूएल की पैडिंग हम ज़ीरो कर देते हैं, पैडिंग ज़ीरो, और ये ठीक है, लेकिन अब इसका अलाइनमेंट यहाँ से बिगड़ गया। तो हम क्या करेंगे, इस पर जो पैडिंग लेफ्ट एंड राइट है उसको 40 पिक्सल कर देते हैं, तो ये ठीक है, अभी सही है इसका। और ये टॉप से इतना गैप क्यों है, ये मार्जिन है, यूएल पे मार्जिन है बाय डिफ़ॉल्ट, तो हम मार्जिन को ज़ीरो कर देते हैं। अब ये सही है इधर। तो हमें क्या करना है बाय डिफ़ॉल्ट, और ये जो खुल के आ रहा है ना, यहाँ पे एक बॉक्स शेडो टाइप में दिख रहा है, तो एक सेकंड मैं इसको अगर पूरा सेलेक्ट करूँ, प्रॉपर्टी या ये पूरा बॉक्स शेडो ये है, ये बॉक्स शेडो मैं कॉपी कर लेता हूँ और बॉक्स शेडो यहाँ पे लगाते हैं मेन्यू आइटम्स पे, देखते हैं कैसा दिखता है। तो ये सही है, ये ठीक है। अभी जब हम इस पर क्लिक करें तभी ये है, ये अभी तो पूरे टाइम यहाँ पे है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसको हम एक काम कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल सा काम, कि हम इसको डिस्प्ले नन कर सकते हैं डिस्प्ले नन ये कर देंगे। अब इस पर जब क्लिक करें तो वो खुल के कैसे आएगा, उसके लिए हम देखो जब हम javascript से करते हैं तो बहुत ही ईजी होता है चीज़, हमें बस केवल एक क्लास ऐड और रिमूव करनी होती है। अब यहाँ पे हमें काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सेलेक्टर्स यूज़ करने पड़ेंगे, ठीक है। तो एक हैज़ करके सेलेक्टर होता है, तो हैज़ सेलेक्टर क्या करेगा, मैं ड्रॉप डाउन पे एक काम करता हूँ, drop down colon has selector, और इसके अंदर अगर जो इनपुट है वो चेक्ड है ये लिख रहा हूँ, तो फिर क्या करना है, इसके अंदर का इनपुट अगर चेक्ड है तो जो हमारा मेन्यू आइटम है इसका डिस्प्ले ब्लॉक कर दो, ऐसा कुछ। तो अभी देखना ये आ रहा है जा रहा है आ रहा है जा रहा है, बन गया। अभी हैश सेलेक्टर जो है ये थोड़ा नया है, और इसकी अगर हम वो देखें, ये कैन आई यूज़ पे अगर आप आके देखेंगे इसका सपोर्ट, तो इसका सपोर्ट 87% है, जो कि ठीक है, सही है और हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन प्रोडक्शन में ये नहीं यूज़ करना चाहिए। और प्रोडक्शन में मतलब अगर आप असली किसी क्लाइंट के लिए वेबसाइट बना रहे हैं तो कम से कम 95% या मोर देन 90% का सपोर्ट हो तभी यूज़ करना चाहिए। और कुछ दिनों के बाद ये 90% का सपोर्ट हो जाएगा सारे ब्राउज़र्स में, तो यूज़ कर सकते हैं हम। और ठीक है, अगर हम प्रोडक्शन में बना रहे हैं तो हमें javascript ऑलरेडी आती है, तो हम javascript का यूज़ करके बनाएंगे और वहाँ पे यहाँ पे चेक्ड क्लास लगाएंगे और उसके बेसिस पे हम पूरी स्टाइल्स चेंज करेंगे, ठीक है, चेक्ड या ओपन क्लास लगा के। लेकिन अभी के लिए ये सही है इतना, और ठीक है, ये खुल के आ रहा है और बंद भी हो रहा है। थोड़ा सा हम स्टाइलिंग फिक्स कर देते हैं और हमारा बन गया है Dropdown Menu लगभग। तो क्या क्या स्टाइलिंग फिक्स करनी है, अच्छा हाँ, ये जैसे कि अगर आप चाहते हैं कि जब भी हम इसको ओपन करें तो ये ऐसे एक्सपैंड होके आए, अभी तो ये अचानक से आ जा रहा है, एक्सपैंड होके अगर आप चाहते हैं तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, स्टार्टिंग में इसकी हाइट जो है डिस्प्ले नन नहीं करना है, डिस्प्ले नन एनिमेट नहीं हो सकता है, डिस्प्ले नन और डिस्प्ले ब्लॉक, तो ये नहीं करना है, आपको कर देना है हाइट ज़ीरो। अब ये मेन्यू आइटम्स की हाइट हमने ज़ीरो कर दी और यहाँ पे अगर हम देखें तो इसकी हाइट ज़ीरो है, लेकिन ओवरफ्लो जो है, ओवरफ्लो के कारण ये सारा विजिबल है इसके अंदर का, तो हम यहाँ पे ओवरफ्लो हिडन कर देते हैं तो कुछ भी नहीं दिखेगा। और अब हमें कितना करना है, अगर हम इसको ओपन करें जब, तो यहाँ पे हम हाइट कर देते हैं, हाइट 300 पिक्सल। और फिर हम इसको एनिमेट कर सकते हैं हाइट को, कैसे, Transition का यूज़ करके। Transition all ease in out, और कितने यहाँ पे सेकंड देना पड़ेगा, 0.25 सेकेंड्स। ये अगर कर देंगे तो ये देखो है ना सही ये। लेकिन यहाँ पे एक गड़बड़ चीज़ है कि हमने जो हाइट दी है वो 300 पिक्सल दे दी। अब ये 300 पिक्सल इस केस में बहुत बड़ा हो जा रहा है और किसी केस में छोटा हो जाएगा अगर ज़्यादा मेन्यूज़ हैं। तो हम यहाँ पे हाइट को हार्ड कोड करके नहीं दे सकते हैं, तो फिर क्या करेंगे, यहाँ पे अगर हम हाइट को हार्ड कोड करके देते हैं तो बहुत ही लंबा चला जा रहा है, तो हम यहाँ पे मैक्स हाइट दे देंगे, मैक्स हाइट ज़ीरो, और यहाँ पे मैक्स हाइट हम तीन सौ अगर कर देंगे तब भी ये चल जाएगा। देखना, ये देखो ये एनिमेट हो रहा है और चल रहा है, सही से आ रहा है। लेकिन अब इसमें गड़बड़ी ये है कि अगर हमारे पास ज़्यादा एलिमेंट हो जाएंगे तो 300 से अगर बाहर चला जाता है ये, तो ये देखो और भी एलिमेंट्स को मैं यहाँ पे रख देता हूँ, तो ये और ज़्यादा एलिमेंट्स यहाँ पे दिखा नहीं रहा है। अगर यहाँ पे मैंने काफ़ी सारे एलिमेंट्स रख दिए हैं तो ये सारे एलिमेंट्स ओवरफ्लो हो रहे हैं और इतने ही दिख रहे हैं। अगर मैं इस पर यहाँ पे मैं 11 लिख दूँ, यहाँ पे मैं 14 लिख दूँ, यहाँ पे 13 लिख दूँ, एक सेकेंड, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये जितना भी मैंने लिखा कुछ भी नहीं दिख रहा है, ये 4 तक ही दिख रहा है, ये यहीं तक दिख रहा है, उसके नीचे वाला सारा कट गया। तो ये अगर ज़्यादा एलिमेंट्स आ जाएंगे तो थोड़ा सा दिक्कत होगा, लेकिन चल रहा है, सही है ये। और इतना ज़्यादा एलिमेंट रहते भी नहीं है, तो हम इसकी जो मैक्स हाइट है इसको थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, 600 कर सकते हैं। यहाँ पे अगर देखो तो ये है, इतना कर दिया, तो अब लगभग सारे एलिमेंट्स कवर हो जाएंगे। तो आपको इसको थोड़ा एक्स्ट्रा मतलब ज़्यादा करके रखना है कि उतने ज़्यादा एलिमेंट्स उस, उसके अंदर ना आए, तो 600, 400, 500, मैं इस केस में 400 कर देता हूँ और इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। और यहाँ पे इतने ज़्यादा एलिमेंट्स रहेंगे भी नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा 4 एलिमेंट्स रहेंगे, तो 4 तक ही रखते हैं। और ये देखो हमारा Dropdown Menu बन गया है। और इसमें थोड़ी सी स्टाइलिंग कर देते हैं। ये हवर करने पे पिंक कलर नहीं आना चाहिए, यहाँ पे कुछ होगा, कुछ ना कुछ कलर होगा, देखते हैं। यहाँ पे कोई सही कलर तो दिख नहीं रहा है, लेकिन हम कोई कलर दूसरा चूज़ कर सकते हैं। हवर करने पे कोई दूसरा कलर है, ये वाला ना है, ये जो ग्रे कलर है, एक बार ये वाला कलर चूज़ करके देख लेते हैं। ये कलर मैं कॉपी कर लेता हूँ और हवर करने पे पिंक की जगह पे ये वाला कलर डाल देते हैं। तो ये कुछ ज़्यादा ही डार्क कलर हो गया। और मैं खुद से कुछ सेलेक्ट करता हूँ, देखते हैं कौन सा सही रहेगा।
मुझे लगता है ये ऐसा कुछ सही है, इतना ठीक है। थोड़ा सा अगर आप चाहें तो थोड़ा सा और डार्क कर सकते हैं, बस ये सही है। और ठीक है, ये हम आ, मतलब बन गया हमारा। और यहाँ पे चाहें तो राउंडेड कॉर्नर्स कर सकते हैं। और इधर जो है जब ये ड्रॉप डाउन है तो इसका कौन कोना जो है इसमें मिल जाए तो ज़्यादा सही लगेगा। तो एक काम करते हैं, ये हमने बॉर्डर रेडियस यहाँ पे दिया Dropdown Menu को, तो Dropdown Menu इसको हमें तब सेलेक्ट करना है जब उसका जो पेरेंट है उस पर चेक्ड रहे। ये जब ड्रॉप डाउन के अंदर जो इनपुट है वो चेक्ड रहे तो इसका जो हमें बॉर्डर रेडियस है उसको, एक सेकेंड, बॉर्डर रेडियस ये फोर है, फोर पिक्सल, फोर पिक्सल और ज़ीरो ज़ीरो ये कर देते हैं। तो ये करने से क्या होगा, ये मैंने जूम इन कर लिया था, ये इसमें मिल जाएगा ऐसा कुछ। अगर आप ऐसा चाहते हैं इफेक्ट कि इसमें मिल जाए तो ऐसा हम कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इसके अराउंड एक बॉर्डर भी दे सकते हैं और इसका बॉर्डर बॉटम आप कुछ सेट कर सकते हैं, बॉर्डर रेडियस बॉटम। तो ये जो हमारा मेन्यू आइटम्स है, बॉर्डर रेडियस ज़ीरो ज़ीरो और फोर पिक्सल फोर पिक्सल, तो ये सही है, काफ़ी सही लग रहा है। और यहाँ पे बॉर्डर भी अगर आप चाहें तो दे सकते हैं। वैसे ये बॉक्स शेडो सही लग रहा है मुझे, इसको मैं पॉइंट थ्री कर देता हूँ या पॉइंट टू। अब ये शेडो थोड़ी अच्छी लग रही है। और टॉप से एट पिक्सल दूर इसको किया गया है, इसको मैं ज़ीरो कर देता हूँ। अब ये सही लग रहा है, देखो ये काफ़ी सही है। Dropdown Menu हमारा बन चुका है। और अगर आप चाहें तो कोई स्टाइलिंग कर सकते हैं, मेरे हिसाब से तो ये सही है। अब इसकी अच्छी बात यह है कि हम इसको कितना भी डुप्लीकेट कर दें, हमने एक पूरा Dropdown Menu बना लिया, हम इसको हम ऐसे डुप्लीकेट करते जाएंगे। इसमें कोई भी आइकन, अच्छा अभी इसमें मार्जिन या ये सब कुछ हमने नहीं दिया, लेकिन वो काम करेगा। एक के लिए हमने बना लिया है तो काम कर रहा है वो सबके लिए। ये देखो एक एक अलग अलग एक्सपैंड हो रहा है क्योंकि सबका अलग अलग चेक बॉक्स है। ये अच्छा नहीं दिख रहा है, इसमें मार्जिन थोड़ा सा दे सकते हैं। मुझे सब पे मार्जिन देना है लेकिन जो टॉप पे है उस पर मार्जिन नहीं देना, तो उसके लिए मैं ऐसा सेलेक्ट कर लूँगा, ड्रॉप डाउन प्लस ड्रॉप डाउन। तो इस पर अगर मैं मार्जिन टॉप दे दूँ 16 पिक्सल का, तो ये देखो बन गया मस्त। अभी ये देखो ये कैसे काम कर रहा है, ये है एडजेसेंट सिबलिंग सेलेक्टर। कौन सा सेलेक्टर? Adjacent sibling selector. तो ये क्या करता है, ये चेक करता है कि उसके आगे ये जैसे हमारे यहाँ पे तीन Dropdown Menu हैं, तो ये देख रहा है कि इसके आगे कोई ड्रॉप डाउन है कि नहीं, अगर है तो इसको सेलेक्ट कर लो, और फिर इसके आगे कोई ड्रॉप डाउन है कि नहीं, अगर है तो सेलेक्ट कर लो, और इसके आगे कोई ड्रॉप डाउन है तो सेलेक्ट कर लो। अब इसके आगे कोई ड्रॉप डाउन नहीं है तो इसको नहीं सेलेक्ट कर रहा है। तो इस तरह से कुछ ये प्लस वाला काम कर रहा है, इसको एडजेसेंट सिबलिंग सेलेक्टर बोलते हैं। और सही है, हमारा Dropdown Menu बन गया और काफ़ी सुंदर लग रहा है। अब यहाँ पे गड़बड़ी एक चीज़ ये है कि हम अगर छोटा कर रहे हैं तो ये स्क्रॉल बार आ जा रहा है, जो कि हमें नहीं चाहिए। एक सेकेंड, मैं जूम आउट अगर कर दूँ और इसको अगर छोटा करूँ तो स्क्रॉल बार नहीं आ रहा, ये ऑटोमेटिक एडजस्टेबल है। मैंने इस तरह से ऐसे जब इससे जूम करते हैं ट्रैक पैड से, तो ये बाहर चला जा रहा है, बाकी वो वाली दिक्कत नहीं। मुझे लगा था कि अभी छोटा करेंगे तो ये बाहर चला जाएगा, वो हमने रिस्पॉन्सिव बना लिया ऑटोमेटिकली। तो ये देखो हमने Dropdown Menu बना लिया है। अब आपको मैं एक असाइनमेंट देता हूँ, आपको क्या करना है, आपको यहाँ डिज़ाइन में आपको एक एफ ए क्यू मेन्यू मिलेगा, ये एफ ए क्यू या अकॉर्डियन टाइप में आपको ये बनाना है। तो बस सिंपली ये है, और इसमें एक चीज़ यहाँ पे हमने यू एल और एल आई रख दिया, आपको बस केवल एक पैराग्राफ टैग रख देना है, बस इतना सा करना है और आपको ये बन जाएगा एफ ए क्यू। और इसका डिज़ाइन बहुत सुंदर नहीं है, आप यहाँ पे सर्च करना और यहाँ पे लिखना है एफ ए क्यू अकॉर्डियन, और ड्रिबल का आप डिज़ाइन देख सकते हो। ड्रिबल ऐसे आ, एक वेबसाइट है, यहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे डिज़ाइंस मिल जाएंगे जो कि इमेज फॉर्मेट में ही रहेंगे। और ये वाला ये वाला आप देख सकते हो, यहाँ पे प्लस और माइनस ये यहाँ पे है, लेकिन आप ऐसे ही कुछ बना सकते हो। आप देखना, आप ट्राई करना, कोई भी एक डिज़ाइन उठा लेनी जो कि आपको लग रहा है कि इजी है, जो कि बना सकते हैं आप। और हमने अभी जो बनाया है, अभी कुछ ऐसा बनाया है इस टाइप में, ठीक है। ये वाला ये वाला आप बना सकते हैं इस तरह से। ये ओपन है तो ओपन वाला यहाँ पे डिज़ाइन नहीं दिख रहा है, और अगर ड्रिबल पे नहीं मिलता है तो और भी कहीं आप देख सकते हैं। एफ ए क्यू डिज़ाइन यहाँ पे ड्रिबल अगर मैं हटा दूँ तो और बहुत ज़्यादा सुंदर डिज़ाइन यहाँ पे नहीं दिख रहे हैं। बूटस्ट्रैप का अकॉर्डियन होता है, ये देखो, ये ऐसा कुछ बना लो बूटस्ट्रैप जैसा है ना। हमने इतना ऑलरेडी बनाया है, ये देखो इतना तो ऑलरेडी बना लिया है, उसके अंदर बस आपको पैराग्राफ ही रखना है, ठीक है। तो ये आप कर लेना, ये आपका असाइनमेंट है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको ये वीडियो देख के कुछ नया सीखने को मिला होगा। और आप जैसे भी प्रोजेक्ट्स बनाते हैं आप इसको नेटलीफाई पे डिप्लॉय करके आप शेयर किया करिए। और अगर आपका कोई भी डाउट आता है तो आप Telegram Group में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।